जो काफी प्राचिन है डिजाइन में बनाया गया है और प्राणा मंदीर है नवी सतापदी का और स्विलिंग रखा गया है और माता को यहाँ पर वियाज माने गया देख सी प्रभूत बड़ा तलाब है लेकि नवी सूखा हुआ है गर्मी के समय में सीर्पूर का है छह मासी मंदीर के सापी सताथी को निरुटी है तो दोस्तों यहां पर देख सकते हो स्वागत द्वार पे लिखा हुआ है जैमा चीता और ही देवी और यह जो गाउ है उसका नाम लिखा है धोबनी और चलते हैं इसका रहस्य को जानते हैं तो वीडियो में लास्तिक बने रहें और देखते रहें हैं वीडियो ने बिलाब पर दोस्तों आज मैं और रहस्यों से भरा जगह आ गया हूं बहुत प्राचिन मंदिर है यहां का एक खास गांव है कोई नहीं जानता लेकिन यह एक रहस्य है जो 36 गड़ में है यह और एक छोटा सा गाओ का है यह तो देखते हैं यहां सामने अभी देख सकते हो यह तलाब है पुरा बहुत बड़ा तलाब है लेकिन अभी सुखा हुआ है गर्मी के समय में पुरा पानी सुख जाता है तो और जो मंदिर है वो इस तरफ है देख सकते हो यह मंदिर जो काफी प्राचीन है और कुछ समय यह एक टूड़ गया था पुरा आधा इसका हिस्सा तो टूड़ गया था फिर बाद में इसको रिकवरी करके जैसे भी करके मरमत किये हुए बहुत प्राचीन है दोस्तों यह म हरा हुआ है कि पट्थर से बना है यह तो यह सुद्थर का भाग है देख सकते हो प्राचीन इटो और पत्थरों से बना है यह नीचे का जो हिस्से पत्थर का है उपर जो बनाया गया है दोस्तों वो इटा से बनाया गया है इसी के सेम डिजाइन में तोकि यह कुछ समय पहले यह तूट गया था फूरा तो इसको रिकवरी किये हैं जो आसपास के है पुरा तक तभी भाग वाले पुरा तो रिकवरी करके बनाया गया है उपर देख रहे कि प्राचीन और पुराना मंदिर है यह पहले यह सिव मंदिर था यहां पर बात में इसको माता की स्थापना हुआ चितावरी माता की नाम स्थिया मंदिर बहुत काफी कि अभी बंद है गेट कि अभी दोपार के समय है सुबह के टाइम में हापस खूला रहता है चोटा सांगन जैसे है और अभी फिलाचीन है और एक गाउं के तलाब के किनारे में है यहापस एक तलाब है जो अभी सूखा है फिलाल बहुत पानी भर रहता है और इधर सांग जाते हैं कि यहापस सामने में लिखा हुआ भी है आपको दिखांग तो यहां से सामने से हैं दोस्तों देख सकते हैं यहां पस इसको बाद में जब इसका रिपेरिंग अगे रखिया गया मरमत किया गया तो इसे चीतावरी देवी के नाम से इसे बनाया गया दोबारा फ़िलाल यहां भी माता की नाम से चीतावरी माटा की नाम से मंदीर अब जाना जाते पहले हैं यहां स्यूलिंग हो करता था क्राचिन समय में और यहां पस भी लिखा गए चितावनी दिया है कुछ पूरा इसे चुना मनाया आसपास के कुछ भी इसको हस्ते छेप नहीं करना है इसमें क्योंकि यह पूरा तत्त भाग द्वारा पूरा है कि यह हुआ हुआ है कि यह पर देख सकते हुआ कि आप कि यहां से चोटा सा गेट है जाने के लिए गेट है तो यहां पर सभी फिलाल अंदर बंद है तो दोस्तों अभी मैं हूँ चितावरी माता मंदिर जो यह दोबनी गाव में है वह रहाईपुर जिला आंतर गताता है और इसकी खास जिसता है कि यह नवी सताप्दी का मंदीर है काफिक पुठाइना है अभी चरह रहा है कि तो आप अन्दाज़ा लगा सकते हो कि यह कितना हजार साल पुराना मंदीर है इसकी खास उसस्ता है कि यह मंदीर में फिर बाद में इसको परिवतन करके यहां माता इस्थापत हुआ और यह चितावरी माता की नाम से यह मंदीर अभी जाना जाते हैं कर देख सकते ही अंदर जाने का मुख्य मंदीर का रास्तर है आपस काफी प्राचिन समय का पुरा तत्त विभाग दोरा खुदाई से प्राफ्त हुआ बहुत प्राणा प्रतुर पर से ने में इस्था यहां परस मंदीर होगी रहे और यहां पर माता का यह जो मूर्टी है देख तो यह भी छट्वी से साथी सत अब्धी का मूर्टी है जो कि गावाने कि रवारा पूजा किया जाता है और यह भी कहा जाता है कि इस मंदीर में पहले यह चहरी दपे करते हो और स्विलिंग का और स्विलिंग जो बिटिस के र ऐसे अंदर गेट डबल लगवा है अंदर जमाता अंदर में विरादमान पाची तावरी और यह पहले अभी हुआ करता था यह स्यूमंदिर हुआ करता था सामने का है भाग है देख सकते हैं सामने में देख सकते हो सीमेंट से उसे पचा कर रखा गया है नहीं तो यह पूरा तूड़ जाता है बारिस और पान वगिरा में कि दोस्तों यह काफी प्राचिन है नवी सताब्दी का यह मंदिर है और अभी चर रहे किस्वी सताब्दी तो आप अंदाजा लगा सकते हो कितना प्राचिन मंदिर है यह करीबन 15-20 हजार साल पुराना मंदिर है वाली कौन निर्मान के था कैसे यहाँ पास यह बना है जिसे आज तक कोई नहीं जानता यह एक से भरा हैे मंदिर इसका दिर्मान वगिर कोन किया है कोई नहीं जानता अ lot अजिए मंदित भी यहाँ पास है कि रिख्य किनारे किनारे काभी प्राना प्राचिन-कुदाई से प्राप्त मंदीर का इसमें कुछ मंदीर में अलगलग देवी द्योंगा जो काफी प्राचीन है और डिजाइन में बनाया गया है बना थे प्राचीन पत्थरों से बना है यह जो आज आज तक अभी भी यहां दिखाई दे रहा है उपर से नीचे तर्फ पहले का समय में बहुत अच्छा कारीगार हुआ करते थे जो पत्थरों को तराज कर मूर्थियां को बना देते थे तो उसी समय का है दोस्तों यह प्राचीन समय का देख सकते हूं उपर से नीचे तक का पत्थरों से निर्मित है यह मंदीर जो पहले कभी सीवलिंग हुआ करता था यहां पर सी भगवान स्क्यूजी का अब यहां पर माता विराजमान हो गए है माता के स्थापन हो गए तो अब यह चीतावरी माता की नाम से जाना जाता है अब दोस्तों यहां पस देख सकते हैं यह काफी प्राचिन और प्राना मंदीर है नवी सताबदी का और पहले यह सीवलिंग हुआ करद था अब यहां पस माहाचीतावरी देवी का मंदीर के स्थापना हो गया है तो बहुत पहले का है यह मंदीर जो यह च्छतिस गड़ ए है और यह गाओं है और यह गाओं की किनारे में लगता हुआ है यह मंदीर तलापी किनारे में है काफी समय से प्राचिन है और इसका जो मंदीर अंदर खुलता है वह सुबह करीब 9-10 बज़ तक रहता है और साम को खुलता है बाकी समय बंद रहता है और यहां पास छोटा स जी मंदीर है देख सकते हैं इसके जश्ट बगल में सन्य देहूं का भी मंदीर बनाया गया आपस तो दोस्तों यह मंदीर जो है बहुत रस्यों सुपरा बंदीर है जो देख सकते हो आप अब बूद्ध बड़ा तलाव है भी सुखा फिलाल आपस बगल में भगवान सीव जी करें आपस मुर्टी है तो दोस्तों आपने जो देखा यह वीडियो में एक रहस्य से भरा मंदिर है जो पहले सीव लिंग था फिर बाद में हमाता का स्थापना करके चितावरी माता का निर्मान हुआ अब यह चितावरी माता की नाम से जाना जाता है यह रहत्पूर से करीबन 60 मिटर दूर है दामा खिड़ा से लगा हुआ है यह गाउं धोबनी गाउं वहां पस है यह मंदिर और काफी प्राचिन है दोस्तों यह 90 सताबदी क का है दोस्तों यह मंदिर देख रहे हो पहले 66 रात हुआ करता था जो सीरपूर का रभे श्यूंदी practically 6 मासी में गौन दोस्तो आज तक यह रहस्यों से भरा है यह मंदिर क्योंकि कोई नहीं जानता है मंदिर किसने बनाया है कैसे बनाया है लेकिन यह मंदिर आज लेख सकते हो आज भी यहां पस सही सलामत यहां पास खड़ा हुआ है यहां पस यह मंदिर और काफिक प्राचीन है दोस्तों यह मं मंदीर है वह और यह मंदीर सब एक साथ उसी समय का है और उसी डिजाइन में उसी पत्थरों से बना है यह मंदीर तो यह गाओं और यह मंदीर आज भी रहस्यों से भरा हुआ है तो आप एक बार जरूर है यहां पस तो दोस्तो वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जोर बता है चानल में नो तो सब्सकाइब जरू कर दे और ऐसे ही नए नए रहस्यों से भरा जगा है और बंदिरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सकाइब करने के साथ साथ बिल आइकन को आल पार सेटिंग कर ले ताकि हम मिलता रहे तो मिलते हैं दोस्तो और नए वीडियो में नए रहस्यों से भरा जगा में तो अब तक लिए जैहिन वंदे मात्रम